अब दोस्तों कैसे हो सब्सक्राइब एक नूव वीडियो में तो दोस्तों अभी साम का टाइम में अब पांच वह रही है तो आज जो हमारे गर पेपर फ्राइब नंबन वाली है तो देख सकते हैं किस तरह से चकुट चकुट प्याज केटिंग कर रहे हैं और आज जो हमारे घर पेपर फ्राय बनेगा तो चलिए दोस्तों आप लोग मेरी वीडियो में बने रहेगा और यह दो बिल्कुल देशी तरीके से बना रहे हैं मेरे अंस्वेन आज खुद से घर में ही चुकि मार्केट का उतना बढ़िया नहीं बनती है दोस्तों तो आप फुल रुषर कि देखेने को मिले ऊस विडियो के माधियम से तो चलिए मैं अब हैसारा प्याज अच्छी तरह से कटिंग कर रहा हैודה और अभी जो है बनाएं मित तो यह देह सकते हैं सारा कटिंग और इदर मेरे बेबी खेल रहे हैं दोनों दोस्तों चले किचण हो चुख यह तर देख सकते हैं गोवी रही को से गलब पानी सी दोलें पानी डाल में घोल लेना है मेदे में डालना हमको नमक और कुछ नहीं और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हलका पतला रखना जादा गाड़ा नहीं ताकि गोभी में संज आ तो यह देखें गोभी डाल निया इसमें आप जो है इधर मेरा तेल ग तो यह देखें गोभी करना है दोस्तों हु उले तो यह मेरा फ्राइब हो जाएगा तब खाने मजाएगा मुच्छ मुच्छ दम अभी जोग तारा दो तो तेल से निकालना है अच्छी तरह से उसको चान चाब देगे दोस्ता है तो सारा गुबी जोग थान भी समा तुका है यह में इडिया पनाविधाद जोग आप यह तो आवा लेंगे शब्रूस का आप यह थे अध्रक लसि अध्री हरी मिर्ची झाल रहें अद्रक लसुन हरी मिर्ची डालने के बाद इसको रुका सा पकाना है उसके बाद इसमें प्याई डाल देना है दोस्कों यह दोखिया पक चुका है लसुन मेरा पॉर इसमें ज्यादा टाइम नहीं लग रहा है बनाने में काफी जल्दी बनके तैर हो गई है तो यह देख मिक्स कर लेना है तो थोड़ी देख चलाते रहना है तो जो चलाने के बाद इसमें हम हलका सा तेल डाले है यह रहा स्वया सुस्थ दोस्तों वह हलका सा नमक डालके इसको मिक्स कर लेना है अब इसम थोड़ी सी पानी डालेंगे पानी डालने के वाज़े इसके चला लेना ह और उपर से नमख डाल जाएं थोड़ी सी अब जो सब को डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके कुछ दिर पकाना है तो यह देखिए उबलने लगा उबलने के बाद जो अभी हम इसमें तो अब इसमें गोवी डाल रहे हैं जो फ्राइब करके गोवी रखे हुए तो गोवी डाल के जो इसको अच्छी तरह से चलाना है दोस्तों दिए देख सकते हैं तो आज मेरे इसमें घर में बना के खिला रहे हैं तो आप लोगों कैसा लगा है प्लिस कमेंट शुचेजेगा तो चलिए मत्तव यह फाइनली बनके रेडी हो चुका है और अभी साम को साले चार बजा है तो आदमी अंटा में बनके रेडी हो चुका है तो यह देखिए क्या बढ़ियां बन नहीं है तो अब जो इसको फ्लेट में खाली करने तो यह देख सकते हैं फाइनली बनके तो ये री मेरी बेवी का खाना ये रोटी के साथ हूं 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 अब तर फैद पचले दोस्ता हम ले बड़ी है तब तक लिए बाई बाई